आज है ना जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये मेरी नानी की ट्रिक है। मेरी नानी ऐसे प्रिजर्व किया करती थी और ये साल भर तक ख़राब नहीं होते थे, एज it is रहते थे। तो फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखना है, तो ही आपको पूरी मेथड पता चलेगी कि इसको प्रिजर्व कैसे किया जाता है। तो देर क्यों कर रहे हैं, चलिए मेरे साथ Flora's Kitchen में और देख लीजिए इसको प्रिजर्व कैसे किया जाता है साल भर तक।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे पास आंवला भी है। आप देख सकते हैं कि आंवला जो बाज़ार में मिलता है वही वाला जो अभी सीजन है तो मैं लेके आई हूँ। और ये आंवला खाने में बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत ही यूज़फुल होता है हेल्थ के लिए, बॉडी के लिए, बालों के लिए, आँखों के लिए। ये बहुत ही अच्छा होता है, तो आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इसको स्टोर कैसे करना है वो भी देख लीजिए। और मेरे पास यहाँ पर है इमली, तो यहाँ पर इमली जो है मेरे पास है वो इमली मैं लेके आई हूँ, कच्ची जो कतरन मिलती है वही वाली, और अंदर से वो एकदम कच्ची है। आप देख सकते हैं कि अंदर से एकदम कच्ची है। तो ये इमली को हम भिगोएंगे और इसको भी स्टोर करेंगे। और कैसे करना है, मुंह में शायद आपके पानी आ रहा होगा, फिर भी आप देखिए एंड तक, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटी ये recipe बनने वाली है, तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको मैंने पूरा वॉश कर लिया है और इसको भी मैंने पूरा वॉश कर लिया है। ये गीला है तो इसको हम साफ करेंगे। तो सबसे पहले साफ करने के लिए हमने ये धो दिया है, अब हम इसको साफ करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ एक टॉवेल ले रही हूँ, किचन टॉवेल है, उसके अंदर मैं सारे आंवले को है इस तरह से डाल दूंगी। तो फ्रेंड्स, ये सारे आंवले मैंने निकाल दिए हैं। अब एक एक करके बारी आती है आंवले को निकालने की। तो आंवले हम पोंछ लेते हैं। तो आंवले को अच्छी तरह से आपको पोंछना है इस तरह से, थोड़े थोड़े दाग हो तो कोई बात नहीं। इस तरह से आपको सारे आंवले जो है अच्छी तरह से वॉश करने हैं और उसके बाद अच्छी तरह से इसको साफ करना है। साफ करने के बाद आप अलग से इसको निकालते जाइए। इस तरह से हम बाकी के आंवले हैं वो भी इस तरह से अच्छी तरह से पोंछ लेंगे और इसको साइड पे करते जाएंगे। तो इस तरह से मैं सारे आंवले जो है अच्छी तरह से पोंछ लूँगी ताकि इसका जो मॉइस्चर है वो मॉइस्चर पूरा निकल जाए और इस तरह से आप पूरे आंवले को साफ कर दें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि सारे आंवले मैंने बहुत अच्छी तरह से पोंछ लिए, इसको रगड़ रगड़ के पोंछ लिया है। अब इसको हम थोड़ा साइड पे कर देते हैं और इसको जो है अब मैं आपको बताती हूँ उस हिसाब से आप पानी डालेंगे और आपका बहुत बढ़िया से ये आंवला बन जाने वाला है स्टोरेज के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं दो भगोने लिए हैं, एक ये वाला लिया है और एक ये वाला लिया है। तो अब इसको कैसे पानी भरना है वो देख लीजिए। तो यहाँ पर मैं ज़रूरत के हिसाब से पानी इसमें ऐड करती जाऊँगी। तो अपने आंवले जितने भीग जाए उतना ही पानी आपको लेना है। तो इस तरह से पूरा पानी इसमें डाल दें। तो फ्रेंड्स, इस बात का भी खास ध्यान रखिए कि आपको पानी जो लेना है वो साफ़ सुथरा ही पानी लेना है, क्योंकि आपको स्टोर करना है आंवला साल भर के लिए, तो आप साफ पानी लें।
तो फ्रेंड्स, इसको भी हम पानी भर लेते हैं क्योंकि हम इमली भिगोने वाले हैं इसमें, तो ये भी हमारा हो जाएगा। तो ये हमारा ऑलमोस्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने दोनों दोनों साइड बर्तन रख दिए हैं और हमारा गैस जो है एकदम फुल है। तो फ्रेंड्स, अब इसके अंदर हम डालेंगे नमक। तो यहाँ मैं दो से ढाई बड़े चम्मच है वो नमक डालूँगी इसके अंदर। मैं यहाँ पिंक वाला नमक ले रही हूँ, सेंधा नमक। आप चाहो तो कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ मैं थोड़ा और ज़्यादा नमक डालूँगी। नमक से है ना इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, अब बारी आती है इसके अंदर भी हम नमक डाल देंगे। तो इसमें मैं नमक डाल दूँगी। तो इसमें भी नमक थोड़ा ज़्यादा ही लग जाएगा। तो इससे है ना हमारा जो है आंवला और इमली है वो ख़राब नहीं होगी और आप स्टोर कर सकते हो आराम से। तो इसको मैं अच्छी तरह से चला लूँगी। इस तरह से आपको चला लेना है। तो फ्रेंड्स, इसको भी हम चला लेंगे। तो एक मिनट खोलेगा, उसके बाद हम इसको ठंडा करेंगे। तो इसको एक बार अच्छे से उबल जाने देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं हमारा पानी जो है खौलने लग गया है और यहाँ मेरा पानी जो है बहुत अच्छी तरह से खौल चुका है। पानी हो गया, हम इसका गैस जो है बंद कर देंगे। एक मिनट तक उबलने देंगे। जैसे ही वो ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम आगे की प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पानी हमारा अच्छी तरह से खौल चुका है और ये गैस को भी हम बंद कर देंगे। तो गैस हम बंद कर देते हैं इसकी और इसको हम ठंडा होने देंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ी हल्दी डाल देंगे। तो मैं थोड़ी सी हल्दी डाल दूँगी इसके अंदर ताकि इसका जो है कलर अच्छा आए। तो यहाँ हरी मिर्च भी मैं डाल दूँगी। तो हरी मिर्च से है ना इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो आप इसमें हरी मिर्च डाल सकते हैं अपनी मनपसंद की, काट के भी डाल सकते हैं, ऐसी लंबी भी डाल सकते हैं। अब जो है हम इसके अंदर आंवले डालेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी मेरा थोड़ा सा नॉर्मल हो चुका है, तब मैं इसके अंदर आंवले डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, हमारे आंवले अच्छे से डूबने चाहिए, इस बात का खास ध्यान रखिए। पानी के अंदर रहने चाहिए, पानी के अंदर रह जाएँगे तो ये आंवले का कलर जो है सुबह तक बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो इसको पूरी रात के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे और सुबह हम देखेंगे। और इस तरह से बाकी का है वो भी आपको दिखा देती हूँ कि वो भी कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये भी पानी तैयार है। तो इसके अंदर भी मैं हल्दी डालूँगी थोड़ी सी, वो सारी इमली को इसके अंदर डाल देंगे। तो मैं इसके अंदर इमली डाल दी हूँ, इसको भी हम सोक करेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स, इमली मैंने डाल दी है। अब इसको अच्छे से चला लेंगे और इसको पूरी रात के लिए ढक्कन रख के ऐसे छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, इसके ऊपर हम ढक के रख देंगे। तो ऐसे ही हम छोड़ देंगे, सुबह तक हम इसको रखेंगे। और इसी तरह मेरे पास दूसरा भी है, उसके ऊपर भी हम ढक देंगे। और आंवले देख सकते हैं आप कितने बढ़िया लग रहे हैं हमारे। तो इसको भी हम ढक्कन लगा के छोड़ देंगे सुबह तक। ऐसे ही छः से सात घंटे के लिए या ओवरनाइट के लिए कि आप रख सकते हो। तो यहाँ पर मैंने कर दिया है। अब हम सुबह देखेंगे कि ये कैसा हो रहा है।
तो फ्रेंड्स, करीबन सात से आठ घंटा हो गया है, हमने इसको ढक के रखा था। अब इसको खोल के देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं आंवले का कलर जो है वो चेंज हो चुका है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे। हमारे आंवले कुछ है वो अभी कुछ होने बाकी है और कुछ हो गए हैं। तो इस तरह से आपको पानी में डाले रहेंगे। अभी ये पहला ही दिन है, चार से पाँच दिन होंगे तो ये बहुत बढ़िया इसमें कलर भी आ जाएगा। और हमने जो हरी मिर्च डाली है उसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आने वाला है आंवले में। तो ये हमारी इमली है वो भी अच्छी तरह से हो चुकी है और इसको भी हम स्टोर करने वाले हैं, क्योंकि हम लोगों को ये खट्टा तो अच्छा ही लगता है। अगर ट्रैवल वावल कर रहे हो तो थोड़ा साथ में ले जाए तो बहुत ही अच्छा लगेगा। ये इमली बाहर से हो चुकी है, अंदर देखिए अभी भी ये कच्ची है। जैसे जैसे पानी में रहेगी चार पाँच दिन होंगे उसके बाद ये अपने आप ही अंदर से सौगी बन जाएगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। आंवले भी आप देख सकते हैं कि जो नॉर्मल आंवला है उससे ये एक रात के अंदर बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। जैसे ही पाँच छः दिन सात दिन होंगे तो ये बहुत ही बढ़िया हो जाने वाले हैं। तो आंवला भी आप देख सकते हैं कि बहुत बढ़िया बाहर से भी सौगी नहीं हुए हैं और अंदर से भी चिपचिपे से नहीं हुए हैं। तो मैं इसको तोड़ के भी आपको दिखाती हूँ कि कितने बढ़िया से हमारे आंवले आराम से टूट रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आंवले हम एक बाउल में निकाल देते हैं, सर्विंग बाउल में। तो इस तरह से सर्विंग बाउल में निकाल देंगे और इसमें हरी मिर्च का टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो आप हरी मिर्च को डालें, अगर आप नहीं खाते तो स्किप भी कर सकते हैं। आप इसमें कच्ची हल्दी है वो भी डाल सकते हैं। और ये हमारा रेडी हो चुका है प्रिजर्व होने के लिए। तो आप इसको साल भर तक के लिए ऐसे ही स्टोर कर सकते हैं और साल भर के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देखिए हरी मिर्च का कलर भी बहुत ही बढ़िया आ गया है। यहाँ पर मैं इमली भी आपको दिखा रही हूँ कि इमली जो हमने तोड़ी थी ये देखिए ऐसी हो जाने वाली है कुछ दिन के बाद। अंदर से अभी भी कच्ची है, आप देख सकते हैं अभी कच्ची है। और ये हमारे आंवले भी बहुत बढ़िया तरीके से अंदर से भी सौगी नहीं हुए हैं और बाहर से चिपचिपे भी नहीं हुए हैं। तो फ्रेंड्स, ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। मैं आपको गारंटी देती हूँ अगले साल आप दो किलो, पाँच किलो या दस किलो आंवला प्रिजर्व करके रखने वाले हैं, क्योंकि आपके घर में रोज़ ही पाँच सात आंवले तो ऐसे ही खाए जाएंगे बैठे बैठे। तो फ्रेंड्स, मैंने हरी मिर्च डाली है, आप हरी मिर्च का यूज़ रोटी पराठे के साथ भी डेली में कर सकते हैं, अचार की तरह बहुत बढ़िया और इसका टेस्ट रहता है। तो आंवले को हम प्रिजर्व कर लेते हैं साल भर के लिए। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा कंटेनर लिया है, उसमें पूरा पानी इसमें स्टोर कर लिया है इस तरह से। तो आप चाहो, जब इच्छा हो तब आप खाने के बाद एक दो आंवले आराम से खा सकते हैं। आंवले से अपनी हेल्थ बहुत ही अच्छी रहती है, आँखों के लिए, बालों के लिए, हेल्थ के लिए और स्किन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं आंवले। तो आपको ये स्टोर करना ही चाहिए।
तो फ्रेंड्स, ये मैंने दोनों तरीके मेरे नानी माँ के थे, वो आपके साथ शेयर किए। आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नई हो, मेरी फैमिली का हिस्सा नहीं बने तो इसको फटाफट सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन सारे ऑल कर दे ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप मेरे से कनेक्ट हो सको। और हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको बताना तो भूल ही गई क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, इसमें कोई भी कंजूसी मत कीजिएगा। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी हर recipe आती है मंगलवार को शाम को चार बजे, तो इसको बिना स्किप किए ज़रूर देखते रहना। तो मैं फ्लोरा आपसे फिर मिलूंगी अगले मंगलवार को शाम को चार बजे Flora's Kitchen में एक नई इजी और हेल्दी recipe के साथ।